Hello aspirants, welcome to WelPrep Education. नमस्कार दोस्तों, WelPrep Education में आप सभी लोगों का स्वागत है। सो गाइस, आज बात करेंगे एक नई जॉब Notification के बारे में। जी हाँ बिल्कुल, ये जो Notification है ICMR Indian Council of Medical Research ने निकाला है असिस्टेंट की पोस्ट का, ठीक है। तो 80 पोस्ट यहाँ पर रहने वाली है, बिल्कुल ग्रुप बी लेवल 6 की वैकेंसी है, ठीक है। तो ये जो एग्जामिनेशन कराने के लिए सबसे पहले जो स्टेटमेंट दिया हुआ है यहाँ पर कि ICMR ने जो है एक MOU साइन किया है, ठीक है, Post Graduate Institute of Medical Education and Research PGIMER Chandigarh को, ठीक है। तो ये जो है कंडक्ट कराएगी एग्जाम इस पोस्ट के लिए, असिस्टेंट एग्जाम के लिए, ठीक है। तो कौन करा रहा है यहाँ पर? आई जी, आई बी पी एस नहीं करा रहा है, यहाँ पर PGIMER कराएगा, राइट। तो उसके साथ एक MOU साइन हुआ है। तो असिस्टेंट की वैकेंसी है ग्रुप बी लेवल 6, ठीक है। तो ये आई एम ये जो है आपका ICMR न्यू दिल्ली और उसके जो वेरियस इंस्टीट्यूट और सेंटर्स हैं ऑल ओवर इंडिया में, उनके लिए ये वैकेंसी है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट डेट्स मार्क कर लीजिए। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट होगा वो होगा 7 नवंबर से, ठीक है, और क्लोजिंग डेट है 3 दिसंबर, ठीक है, थर्ड ऑफ दिसंबर 2020, राइट। और जो एडमिट कार्ड्स आप डाउनलोड कर पाएंगे 21 दिसंबर से कर पाएंगे, और एग्जामिनेशन होगा आपका थर्ड जनवरी 2021 को, राइट। तो ये आपका जो है पूरा शेड्यूल है डेट्स का या डेट शीट है, ठीक है, जिसको आपको मार्क कर लेना है। 3 जनवरी की डेट को आपको मार्क कर लेना माइंड में, राइट। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। तो एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है यहाँ पर बारह सौ रुपये S C, S T, E W S और वीमेन के लिए, ठीक है। और जो पी डब्ल्यू बी डी वाले हैं, पर्सनस विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़, उनके लिए नो फी। और जो अदर कैटेगरीज आ जाती हैं आपकी, उनके लिए है पंद्रह सौ रुपये फ़ी, यानी जनरल और ओ बी सी के लिए पंद्रह सौ रुपये फ़ी यहाँ पर रहने वाली है, राइट। फ़ी आपको ऑनलाइन मोड से ही पे करनी है। आगे बढ़ते हैं, इसका जो Notification आपको कहाँ पर मिलेगा, ये Notification पाया जाता है I C M R dot N I C dot in की वेबसाइट पर, राइट। वहाँ पर जाकर आप Notification देख सकते हैं। अब डिटेल ऑफ वैकेंसीज़ की अगर बात करें तो यहाँ पर टोटल 80 वैकेंसीज़ हैं, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, जिसमें से जनरल की 33 वैकेंसीज, ई डब्ल्यू एस की 8 वैकेंसीज़ हैं, ठीक है। इस तरीके से जो है वैकेंसी का चार्ट यहाँ पर दिया हुआ आप देख सकते हैं, जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं वो देख सकते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं, सैलरी की अगर बात करें तो 35,400 बेसिक पे रहने वाला है, वही लेवल 6 जो मैंने आपको बताया। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए आपको बैचलर्स डिग्री होना चाहिए किसी भी डिसिप्लिन में, और कंप्यूटर्स का वर्किंग नॉलेज आपको होना चाहिए, ठीक है। ये जो क्वालिफिकेशन है आपको किस डेट तक हासिल होनी चाहिए, 3 दिसंबर 2020, यानी 3 दिसंबर 2020 तक आप ग्रेजुएट कर चुके होने चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे, राइट। और एज लिमिट की बात करें तो 30 साल से ज़्यादा आपके 3 दिसंबर 2020 को एज नहीं होनी चाहिए, राइट। आगे बढ़ते हैं।
तो ये कैटेगरीज का दिया हुआ है S C S T O B C और ई डब्ल्यू एस का, ठीक है, यानी कि मांगे जाने पर आपको अपना जो है पर्टिकुलर सर्टिफिकेट दिखाना होगा। अप्लाई करने के लिए दो वेबसाइट्स दी हुई हैं I C M R dot N I C dot in और P G I M R dot E D U dot in, ठीक है। इन दोनों में से किसी भी एक वेबसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं और रजिस्टर कर सकते हैं अपने आप को, राइट। पर एक इंपॉर्टेंट जो नोट जो मैंने यहाँ पर मार्क किया हुआ है यहाँ पर ये है कि जो एग्जामिनेशन होगा, रिटन एग्जामिनेशन, वो इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, राइट। ये इन्होंने क्लियरली लिख दिया, लिख दिया है यहाँ पर कि इंग्लिश लैंग्वेज में ही होना है, ठीक है। और रिटन एग्जामिनेशन जो होगा इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, अस्सी मिनट की ड्यूरेशन का और अस्सी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहने वाले हैं वहाँ पर, ठीक है। हर क्वेश्चन एक नंबर का रहेगा और एक पेनल्टी रहेगी वन बाई फोर की, यानी zero point two five marks की पेनल्टी रहेगी रॉन्ग आंसर के लिए, राइट। आगे बढ़ते हैं, क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर बात करूँ, अनरिजर्व ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए पचास परसेंट और S C S T P W D के लिए चालीस परसेंट रहने वाली है। देखिए रिटन एग्जामिनेशन के बेस पर पाँच टाइम कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, ये इन्होंने लिखा हुआ है, ठीक है। और ये एग्जामिनेशन का पैटर्न रहने वाला है, स्कीम रहने वाली है। जनरल इंटेलिजेंस के twenty question twenty marks, general awareness के twenty question twenty marks, quantitative aptitude जिसे मैथमेटिक्स भी बोलते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन ट्वेंटी मार्क्स, और इंग्लिश लैंग्वेज का twenty question twenty marks. Total eighty minutes का ड्यूरेशन रहेगा, एट्टी मार्क्स रहेंगे, एट्टी क्वेश्चंस रहेंगे, राइट। क्या दिया हुआ है यहाँ पर देखिए, eighty percent marks weightage will be for the written और C B T M C Q based examination, right. यानी कि जो रिटन एग्जामिनेशन जो वेटेज होगा वो एट्टी परसेंट होगा। यानी कि अगर कोई स्किल टेस्ट कराया जाता है, उन्होंने एक्चुअली एक डाउटफुल कंडीशन यहाँ पर रखी हुई है कि स्किल टेस्ट भी हो सकता है, ठीक है। uh, इन्होंने लिखा हुआ है कि skill test where prescribed in the essential qualification will be conducted and twenty percent weightage would be given. अगर आपका स्किल टेस्ट हुआ तो वेटेज वहाँ पर ट्वेंटी परसेंट होगा स्किल टेस्ट का, और रिटन टेस्ट का वेटेज होगा एटी परसेंट, राइट। ये जो है क्राइटेरिया है। और साफ साफ फिर से लिखा हुआ है कि question paper will be in English language only, question paper खाली इंग्लिश लैंग्वेज में रहने वाला है यहाँ पर, राइट। बात करते हैं, ये दिया हुआ आपको सिलेबस जनरल इंटेलिजेंस का, इस तरीके से सिलेबस है। सिलेबस हालांकि बाद में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो यहाँ पर मैं ओनली आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। जनरल अवेयरनेस का ये सिलेबस रहने वाला है, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का ये सिलेबस आपको दिया हुआ है, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, और इंग्लिश लैंग्वेज का, ठीक है। तो इन्होंने लिखा हुआ है स्किल टेस्ट जहाँ पर भी होगा तो वो बता दिया जाएगा आपको, ठीक है। जब आप नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे, यानी रिटर्न क्लियर करके आप नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे स्किल टेस्ट पर, तो वहाँ पर आपको अपने सर्टिफिकेट्स अपलोड करने होंगे वेबसाइट पर। उसके बाद अगर वो सही पाए जाते हैं देन आफ्टर दैट आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है या अगले लेवल के लिए बुलाया जाता है, राइट। सो गाइज ये वैकेंसी थी ICMR में असिस्टेंट ग्रुप बी की वैकेंसी, ठीक है। असिस्टेंट खाली नाम है, नाम पर मत जाइए, ठीक है। ग्रुप बी की वैकेंसी है, पैंतीस हज़ार चार सौ बेसिक पे रहने वाला है, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ठीक है। गियर अप कर लीजिए अपने आप को, और अगर कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। All the best guys, bye bye.